हलो दोस्तों में नाम प्रिंस और आपका स्वागत है हमारे चैनल प्रिंस फैंटेसी एक्सपर्ट वार आज की वीडियो में हम बात करेंगे टॉप सीक्रेट के बारे में जो ड्रीम 11 के एक्सपर्ट प्लियर्स यूज करते हैं ग्रेंड लिग में जीतने के लिए ये टिप्स आपको भी एक प्रो की तरह टीम बनाने में मदद करेंगे और आपके विडिंग चांस को डेफिनेटली बूस्ट करेंगे चलिए बिना टाइम वेस्ट की शुरू करते हैं वीडियो में आगबरनेस पहले टेलिग्राम को जरूर जोइन करें यह हमारा टेलिग्राम चैनल है है और इसका लिंक आपको डिस्किप्सशन में मिल जाएगा तो परहला सीक्रेयट है कैप्टेन और वुइस कैपटन का सैलेक्षन डूसको Gfinder में कैप्टन और वइस कैप्टन का सैलेक्शन सबसे ज्यादा इंपोर्तन होता है expert player कभी भी popular twice को brandly follow नहीं करते हैं वो उस player को captain या voice captain बनाते हैं या तो वो लगातार अच्छा performing करा हो या फिर वो high risk हो या फिर high reward हो जैसे अगर किसी player का recent form अच्छा है लेकिन उसका selection percentage कम है तो उसे वो captain या voice captain बनाएंगे क्योंकि उसे captain या voice captain बनाना एक smart strategy होती है इस तरह के twice आपको ज़्यादा point दे सकते हैं और आपकी team crowd से अलग भी बनती है क्योंकि अगर आप grand league में number 1 पर आना चाहते हैं तो आपको सभी से अलग और unique team बनानी होती है और अब दूसरा secret है opposition के weak areas को analyze करना expert player हमेशा pitch report और अपने opponent team के weakness को समझते हैं अगर सामने वाली team की balling weak है तो वो strong batsman को अपनी team में include करेंगे जैसे Australia और Zimbabwe Cup match है आपको पता है कि Zimbabwe की batting जो है कमजोर है तो वो Australia के ballers को ज़्यादा अपनी team में रखेंगे अगर सामने वाली team की balling weak है तो वो strong batsman को अपनी team में include करेंगे especially opener batsman को जो power play में ज़्यादा से ज़्यादा run बना सकते हैं इसी तरह आपके opponent की batting strong है तो expert player deathovers के spellist ballers को prefer करते हैं जो wicket ले सकते हैं अब तीसा secret है form का analysis सिर्फ players के बड़े नाम पर ना जाए recently performance को judge करें expert players हमेशा recently match में कैसा performance रहा है उस पर fox करते हैं अगर कोई player लगातार अच्छा performance दे रहा है तो वो उसको अपनी team में रखते हैं चाहे उसका selection percentage ज़्यादा ही क्यों ना हो recent form को देखकर expert team बनाते हैं और इसी वज़े से उनका success ratio हमेशा से आई रहता है चोथा secret है low oversip players को pick करना grand league में जीतने के लिए आपको crowd से हट कर सोचना पड़ेगा जो player कम लोग select करते हैं वो actually आपके लिए game changers होते हैं अगर वो unexpectedly अच्छा perform करते हैं expert player ऐसे player को identify करते हैं जो form में तो हैं लेकिन उनका selection percentage कम है क्योंकि अगर वो अच्छा perform करते हैं तो आपको बाकी सबसे ज़्यादा advantage मिलता है और आपके एक number पर आने के chance आई रहते हैं आकरी और important secret है pitch और weather conditions को ध्यान में रखना expert players हमेशा match से पहले pitch report और weather conditions को analyze करते हैं अगर pitch spinners friendly है तो वो extra इस तो अपनी team में लेते हैं अगर pitch batting के लिए helpful है तो वो aggressive batsman को priority देते हैं अगर rain forecast है तो expert ballers और all rounders को prefer करते हैं क्योंकि match थोड़ा low scoring होने का chance हो जाता है ऐसे मौसम में जिसमें बारिस होने की संभावना बढ़ जाती है तो दोस्तों ये थे कुछ top secret जो dream alone के expert players यूज करते हैं grand league जीतने के लिए अगर आप भी इन tips को follow करेंगे तो definitely आपके winning chance बढ़ेंगे अगर आप कोई वीडियो helpful लगी हो तो like और share और subscribe जरूर करें और comment में बताएगी आप next video किस topic पर देखना चाहते है